वीर में असाधरन स्थर की शक्ती है. आप लोग इसे JNU की चादरों पर फैला रहे हैं, ठीक है? ठीक है? अगर आप इसके साथ ये कर रहे हैं, तो ये आपके मजबूरी है. हमारे पास एक शरीर है. हम इसे खुद से अलग नहीं कर सकते. ये मौजूद है. शरीर की अपनी जरूरते हैं, जैसे कि शारेरिक भूख है, वैसे ही कामुकता है. पर किस हद तक? ये आपके उपर है. योग विज्ञान में इसे वीर्यम कहा जाता है. ये सबसे शक्तिशाली चीजों में से एक है. जाहिर है, ये शक्तिशाली है. अगर आपको खोजना आता हो तो. नमस्कारम सद्गुरू. मैं जानना चाहता हूँ कि जब कोई चात्र कॉलेज में कदम रखता है, तो अचानक उसे भारी मात्रा में अशलील सामगरी मिलती है, जो अब तक उससे बहुत दूर थी और उसे मज़ा आता है. जैसा कि हमने कहा कि वो पृत्वी पर स्वर्ग का अनुभव करता है, और हमने उन लोगों के नए नाम भी रखे हैं, जो बहुत ज़ादा हस्ट मैथून करते हैं. हम कभी-कभी ऐसा बहुत ज़ादा करते हैं, तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये कितना अच्छा या बुरा है? क्या आप हमें हस्ट मैथून की सच्चाई बता सकते हैं? ओ, ये एक लोग प्रियो प्रश्न लगता है. देखिए, हमारे पास एक शरीर है. हम इसे खुद से अलग नहीं कर सकते, ये मौजूद है. पर अभी दुनिया में समस्या ये है, कि दुनिया के कुछ धार्मिक संस्थानों ने ये रवईया अपनाया है, कि इनसान का शरीर ही गलत है. इस वज़े से, संस्कृतियों ने इसे छिपाना शुरू कर दिया. वैसे इस संस्कृति ने इसे कभी नहीं छिपाया. मंदिरों के बाहर की सभी कलाएं अश्लील हैं. अगर आप अश्लील कहना चाहें तो, पर हम उन्हें अश्लील नहीं कहते, हम सिर्फ इनसानी शरीर के विभिन आयामों की बात कर रहे हैं. क्योंकि हम इसे गलत नहीं मानते, हम बसे से जीवन का बाहरी हिस्सा मानते हैं. अगर आप सिर्फ वहीं रहते हैं, तो आप हमेशा भौते कायाम में रहेंगे, आप कुछ और नहीं तलाशेंगे. तो मंदिर में हमेशा ये बाहर होता है. आपका काम है इसे देखना, और समझना कि ये जीवन की बाहरी चीज़ है, और जीवन की गहराई में जाने की कोशिश करना, पर साथ ही इसे नकारना नहीं, ना इसका महीमा मंदन करना, ना ही इसे नकारना. ये सबसे महतुपून बात है. पर आपके कॉलेज में, इन चीज़ों को देखा जाता है, आपका इंटरनेट या जो भी, लोग मुझे बताते हैं, किसे ने मुझे बताया, मुझे नहीं पता कि ये प्रतिशद सही है या नहीं, जब मैंने पूछा कि सामागरी क्या है, मैं इंटरनेट और इसकी सामागरी को समझने की कोशिश कर रहा था, इंटरनेट पर वास्ताविक सामागरी क्या है, उन्होंने मुझे बताया, आपको पता होना चाहिए, उन्होंने बताया कि इंटरनेट पर सतर प्रतिशद सामागरी अशलीलता है, क्या ऐसा है? आपको पता होगा क्या कोई इस पर PhD कर रहा है? उन्होंने मुझसे कहा 70% मैंने कहा 70% अशलील चीजों का होना गलत है और ये एक बिमारी है अगर ये एक छोटा प्रतिशत हो तो ठीक है 70% एक तकनीकी मंच पर जहां लाखों चीजें हो सकती हैं दुरभागे से वहां अशलीलता है जीवन का सिर्फ जीव विज्ञान ये बहुत दुरभागे पूर्ण है क्योंकि जब आप एक इंसान के रूप में आते हैं तो आपका शरीर आपके जीवन का मुख्य हिस्सा नहीं है ये आपके जीवन का एक हिस्सा है आपके दिमाग में इतनी क्षमता इसलिए है कि आपकी बुद्धी आपके जीवन का मुख्य हिस्सा बने और अगर आप सचेत हो जाएं, तो आपकी चेतना आपके जीवन का मुख्य हिस्सा बन जाती है शरीर एक बैल का मुख्य हिस्सा है, ये उसके लिए ठीक है, वो बस यही जानता है पर शरीर मानव जीवन का मुखे हिस्सा नहीं होना चाहिए ये हमारे जीवन का हिस्सा है हम इससे इंकार नहीं कर रहे हैं तो आपके जीवन के एक चरण में ये ऐसा होता है एक 95 वर्षी व्यक्ति अपने डॉक्टर के पास मेडिकल जाज के लिए गया डॉक्टर ने पूरी जाज किया और कहा अरे बुड़े जवान आप पिचानवे के उम्र के लिए बहुत अच्छा जी रहे हो आपको कोई समस्या नहीं है फिर बुड़े व्यक्ति ने पूछा डॉक्टर पर मेरे यौन जीवन का क्या तब डॉक्टर ने उसकी ओर देख कर पूछा उसके बारे में सोचना या उसकी बातें करना तो जीवन के कुछ चरणों में आप सिर्फ इसकी बाते करते हैं या इसके बारे में सोचते हैं कभी-कभी आप इसमें लिप्ट होते हैं ये जीवन के घुजरते हुए चरण हैं, आपके लिए ये किस हद तक जरूरी हैं, इसे आप सबसे अच्छा तै कर सकते हैं, पर साथ ही, आप अपने शरीर को समझने के लिए यहां नहीं आये हैं, कम से कम, आपको जीव विज्ञान में MSC करनी चाहिए थी, आपको एक तक्नीकी संस्थान में जीव विज्ञान की खोच करके समय बरबाद नहीं करना चाहिए, क्या इसका मतलब ये है कि आप में जीव विज्ञान नहीं हैं, आपकी शारीरिक जरूरते नहीं हैं, आप में हैं, ये ठीक है, पर इसे आपका बाहरी हिस्सा होना चाहिए, ना कि आपके जीवन का मूल हिस्सा क्योंकि इससे आपमें एक कमी आ जाएगी आप एक प्राणी थे जो पूरी तरह से शारीरिक था फिर आपका विकास हुआ और अब आपमें शरीर से परे अपनी खुद की बुद्धी है देखे जानवरों की बुद्धी सिर्फ उनके शरीर के लिए काम करती है भोजन कैसे पाया जाए अपना साथी कैसे पाया जाए यही उनका पूरा जीवन है अगर मानव बुद्धी भी इसी तरह काम करे तो आप विकास के प्रक्रिया के खिलाफ जा रहे हैं आप वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं विकास के प्रक्रिया को पीछे ले जा रहे हैं यह जरूरी नहीं है इसका मतलब यह नहीं है कि आपके पास शरीर नहीं है शरीर के अपनी जरूरतें हैं जैसे कि शारिरिक भूख है वैसे ही कामुकता है आपको इसे किसी तरह से पूरा करना है पर किस हद तक ये आपको चुनना है पर निश्चित रूप से ये आपके जीवन का मुख्य हिस्सा नहीं होना चाहिए क्योंकि आप अपनी बुध्धी और चीतना को मुख्य हिस्सा बनाने की विकास योजना को पीछे ले जा रहे हैं. इसके बजाए आप अपने शरीर को मुख्य हिस्सा बना रहे हैं. शारेरिक मांसिक और अध्यात्मिक कल्यार के लिए मनुष्य का वीर कितना महतुपूर्ण है क्या वीर को बरबाद करने से हमें अध्यात्मिक नुकसान हो सकता है आप जानते हैं कि वीर आपके शरीर के अस्तित्थो का आधार है चाहे आप पुरुष होएं महीला, क्योंकि ये आपका 50 प्रतिरशत हिस्सा है. हमारे पास तवचा है, हमारे पास कोशिकाए है, हमारे पास बाल है, हमारे शरीर के कई अन्य पहलू है, दिल, लिवर, किड्नी, बहुत सी चीजे हैं. इन सभी कोशिकाओं में अपनी अलग-अलग शक्ती है, पर वीर में असाधारन शक्ती है, ये एक नया जीवन बना सकता है. आज आप एक उपकला, यानि एपिथीलियल कोशिका लेकर प्रयोक शाला में बहुत कुछ कर सकते हैं, और शायद हम आपका क्लोन मना सकते हैं, ठीक है? तो क्षमता यहां भी है, पर उस तरह की क्षमता नहीं है, जितनी कि उसकोशिका में हैं, जिसे आप वीर कहते हैं. तो यौगिक संस्कृती में इसे वीर कहा जाता है, वीर का एक अर्थ वज्र भी है, जिसका अर्थ है स्थिर्ता या हीरा, जो सबसे कठोर चीज है, तो मानव शरीर में वीर को वज्र के समान माना जाता है, इसका मतलब है कि ये सबसे शक्तिशाली चीजों में से एक है, अगर आप ये सवाल इसलिए उठा रहे हैं, क्योंकि आप लोग इसे JNU की चादरों पर फैला रहे हैं, अगर आप ऐसा कर रहे हैं, आप जो कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, जिसे नैतिक रूप से आंका नहीं जाना चाहिए, मुद्दा ये नहीं है, सवाल ये है कि आपकी पूरी के स्तर पर है, पर इस शरीर की किसी भी चीज से क्या हमें एक अलग स्तर का काम कर सकते हैं, बिल्कुल, सिर्फ वीर ही नहीं, इस शरीर की हर चीज को रूपांतरित किया जा सकता है, देखिए, मान लीजिए, मैंने आप सभी को सूप बनाने की सामगरी दी, आप सभी को वही सूप बनाने की सामगरी दी, क्या आपको लगता है कि आप सभी एक ही सूप बनाएंगे? नहीं, आप 500 किस्मों के सूप बनाएंगे, हाला कि सामगरी एक ही है, अभी हमारे साथ यही हुआ है, हम सभी मौलिक रूप से एक ही सामगरी है, पर देखिए, हम में से हर एक कितना अलग है अलग-अलग सूप अगर मैं आपको सूप बनाने की सामगरी दूँ तो आप एक शांदार सूप या एक घटिया सूप बना सकते हैं ये इससे तह होगा कि आप में कितना कौशल है है ना तो ये हर बात पर लागू होता है ना सिर्व वीरे पर आपके शरीर और आपके मन के हर आयाम को आप किसी जबरदस चीज में बदल सकते हैं या इसे ओसत दरजे का या एक गंभीर समस्या बना सकते हैं आपके जीवन का हर पहलू यही जीवन के इस पहलू के लिए भी सच है ये वही उर्जा है देखिए देखिए लोग इसका शाब्दे कनवात कर रहे हैं पर अगर आप उपकलता यानि एपिथीलियल कोशिकाएं बनाना चाहते हैं तो शरीर इस पर जितनी उर्जा खर्च करता है उसके मुकाबले अगर आप एक वीर की कोशिका बनाना चाहते हैं तो शरीर जितनी उर्जा खर्च करता है वो बहुत अलग है इसे वैग् करने में सक्षम है क्या आपके पास ऐसा करने के लिए जरूरी साधना और मार्क दर्शन है ये एक बड़ा सावालिया निशान है